बच्चों, हमारे पास देखो ये एक रबड़ की एक पट्टी है। दिखाई दे रही है ना बच्चों तुम लोगों को?
हाँ।
ये रबड़ की एक पट्टी है हमारे पास। अब देखो हम इसको दोनों तरफ़ ऐसे बल लगाकर खींच रहे हैं। दोनों हाथों से इस पर बल लगा रहे हैं, ये देखो, और इसको ऐसे खींच रहे हैं। क्या हो रहा है खींचने से?
लंबा।
लंबी हो जा रही है।
लंबा हो रही है।
देखो ऐसे खींच रहे हैं, ये ये देखो खींचा हमने, कैसी हो गई?
हाँ।
लंबी।
लंबी।
और जब हमने छोड़ दिया तो फिर अपनी पूर्व अवस्था में आ गई। अब एक बार फिर देखना, ये रबड़ की पट्टी है देखो, और जब हम इसको बल लगा रहे हैं दोनों हाथों से दोनों तरफ़ तो क्या होती है ये? लंबी हो जाती है, हो जाती है।
लंबी। हाँ।
और जब हम इसको छोड़ देते हैं तो फिर अपनी पूर्वी अवस्था में आ जाती है। तो इसमें आकार का परिवर्तन हो रहा है। जब हम दोनों हाथों से इसमें बल लगाते हैं तो इसमें आकार का परिवर्तन हो रहा है। और ये परिवर्तन क्यों हो रहा है? क्योंकि हम इसमें अपने दोनों हाथों से विपरीत दिशा में बल लगा रहे हैं। अगर हम ये हाथों से ना खींचें तो क्या ये लंबी हो जाएगी?
नहीं।
नहीं।
नहीं हो। आपने देखा कि इस रबड़ का जब आकार में हमने परिवर्तन किया तो हमें इसमें बल लगाना पड़ा, और जब बल लगाना पड़ा तो इसका आकार में परिवर्तन हो गया, और इस बल के लिए हमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है। यानी बच्चों, हम इस प्रकार कह सकते हैं कि जितने भी परिवर्तन हम करते हैं उनके लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो आज हम ऐसे ही आपको कई प्रयोग करके दिखाएँगे कि जैसे जैसे हम परिवर्तन कर रहे हैं उसमें ऊर्जा की किसी न किसी रूप में आवश्यकता होती ही है। अब सबसे पहले देखो, हमने एक परख नली ली अपने हाथ में, और इसमें हमने इस बीकर में पानी भरा हुआ है। इसकी सहायता से हम परख नली में देखिए आधी ज्यादा हमने इस परख नली को पानी से भर दिया। अब ये हमारे पास ये चूना है, ये साधारण जो चून, चूना होता है, पुताई वाला चूना, ये हमारे पास है। ये चूने के टुकड़े आपको दिखाई दे रहे हैं, जिसे हम कहते हैं अनबुझा चूना, और रसायन की भाषा में इसको हम कहते हैं कैल्शियम ऑक्साइड। ये अनबुझा चूना के टुकड़े हैं हमारे पास। अब इन टुकड़ों को जब हम इस परख नली में भरे पानी में डालेंगे तो हम देखते हैं क्या होता है। तो इसको हमने इनके टुकड़ों को, कुछ टुकड़ों को हमने इस देखिए पानी में डाल दिया। देख रहे हो बच्चों क्या कर रहे हैं हम?
हाँ।
पहले हमने परख नली में पानी भरा और पानी के बाद जो हमारे पास चूने के टुकड़े हैं इसको हमने इस परख नली में डाल रहे हैं। देखो डालने से देखो दिखाई दे रहा है इसमें बुलबुले उठ रहे हैं, दिखाई दे रहा है ना?
हाँ। हाँ।
अब जरा तुम अखिलेश इसको छू के बताओ कि कैसा लग रहा है ये।
गरम।
और नम्रता तुम भी,
गरम।
यानी जब हमने इस पानी भरी परख नली में अनबुझा चूना ये या कैल्शियम ऑक्साइड के टुकड़े डाले तो ये परिवर्तन हुआ। परिवर्तन क्या हुआ कि हमारी परख नली गर्म हो गई। क्यों गर्म हो गई? क्योंकि जब हम चूने को पानी में मिलाते हैं तो एक उष्मा क्षेपी अभिक्रिया होती है, उष्मा ये निर्मुक्त करता है, उष्मा इसमें से निकलती है, जो हमारी परख नली को गर्म कर दे रही है। ये परिवर्तन उष्मीय ऊर्जा का परिवर्तन है, यानी ये परिवर्तन करने से उष्मा की रूप में ऊर्जा की आवश्यकता हुई, यानी निर्मुक्त हुई। अब देखो एक दूसरे प्रयोग में हम दूसरी परख नली ले रहे हैं। इस दूसरी परख नली में हमारे पास ये रखा हुआ है नौसादर। ये नौसादर है हमारे पास, ये सफ़ेद रंग का पाउडर है, इसको हम क्या कहते हैं?
नौसादर।
नौसादर। इसको रसायन की भाषा में हम अमोनियम क्लोराइड कहते हैं। जो प्रयोग हमने अभी चूने के साथ पानी में किया था, वही प्रयोग हम इस नौसादर से दोहराते हैं। देखना ध्यान से आपकी क्या हो रहा है। अब देखो ये परिवर्तन हम कर रहे हैं। पहले हमने क्या किया था? परख नली में पानी भरा था, है ना?
हाँ।
ऐसे ही हम इस दूसरी परख नली में पानी भर रहे हैं। ये भर लिया पानी हमने। अब ये परख नली में पानी हमने भर लिया और इसमें हम देखो थोड़ा सा ये अमोनियम क्लोराइड नौसादर इसमें मिलाएँगे। अब की देखना क्या होगा। देखो क्या कर रहे हैं हम, इसमें क्या मिला रहे हैं?
नौसादर।
नौसादर।
नौसादर। परख नली में हमने क्या लिया हुआ है? पानी लिया हुआ परख नली में, और हमने इसमें क्या मिला दिया?
नौसादर।
नौसादर।
नौसादर मिला दिया। अब नौसादर मिलाने से अब इसमें बुलबुले तो नहीं निकल रहे हैं? निकल रहे हैं? दिखाई दे रहे हैं बुलबुले?
नहीं।
नहीं दिखाई दे रहे हैं। इसमें बुलबुले नहीं निकल रहे हैं क्योंकि उष्मा निर्मुक्त नहीं हो रही है। आप इस परख नली को अखिलेश तुम छू के देखो, जरा अपने हाथ में लेके देखो कैसी लग रही है। ऐसे ऐसे यहाँ पे लिए रहो, ऐसे कैसी लग रही है?
ठंडी। ठंडी।
ठंडी लग रही है। नमता तुम लेके देखो कैसी लग रही है?
ठंडी।
ठंडी लग रही है। यानी ये इस परिवर्तन में उष्मा शोषित हो रही है। यानी ये जो नौसादर है ये पानी से उष्मा शोषित कर रहा है, इस कारण ये परख नली क्या हो गई?
ठंडी।
ठंडी।
ठंडी हो गई। चूने में क्या देखा था तुमने? परख नली कैसी हो गई थी?
गरम।
गरम।
गर्म हो गई थी। लेकिन यहाँ नौसादर में ये परख नली कैसी हो गई?
ठंडी।
ठंडी।
क्योंकि ये उष्मा शोषी अभिक्रिया है। हमने जब पानी में अमोनियम क्लोराइड या नौसादर को मिलाया है तो उसने उष्मा इसकी शोषित कर ली है, जिस कारण परख नली का तापमान कम हो गया, पानी का तापमान कम हो गया, जिससे हमें परख नली कैसी लग रही है?
ठंडी।
ठंडी।
ठंडी लग रही है। तो ये दूसरा प्रयोग हुआ जिससे हम ये जान गए कि जो परिवर्तन हमने इसमें किया, पहले ये केवल पानी था, अब ये नौसादर का पानी में विलयन है, तो परिवर्तन हुआ। पहले क्या था? केवल पानी था, केवल जल था। अब हमने जब इसमें अमोनियम क्लोराइड मिला दिया तो अब यह अमोनियम क्लोराइड का जलीय विलयन है। तो हमने एक रासायनिक परिवर्तन किया और परिवर्तन में अब की बार ये ठंडा हो गया। तो यानी कोई भी परिवर्तन हम करते हैं उसके लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। अब देखिए ऐसा ही एक प्रयोग जो है हम और करके दिखाते हैं आपको। ये हमारे पास है ग्लूकोज। बच्चों, ग्लूकोज का नाम सुना है इससे पहले तुमने कभी?
हाँ।
हैं? कैसा होता है, खाया कभी?
हाँ।
कैसा होता है?
ठंडा।
ठंडा ठंडा नहीं, और खाने में कैसा लगता है?
मीठा।
नमकीन लगता है कि मीठा लगता है?
मीठा।
हाँ मीठा लगता है। ग्लूकोज बच्चे जो है, तुम लोग बड़े चाव से खाते हो ग्लूकोज। ये ग्लूकोज का पाउडर है हमारे पास। <clears throat> ये पाउडर के रूप में होता है। इसको अभी हम तुम लोगों को स्वाद में तो ज़रूर मीठा होगा ये। अभी तुम लोगों को थोड़ा थोड़ा चखाएँगे और चख के बताना कि उसमें ऊष्मा का यानी ऊर्जा का क्या परिवर्तन हो रहा है। तुम्हें जीभ पर ठंडा ठंडा लग रहा है या गरम गरम लग रहा है। ये थोड़ा सा तुम खा लो, ये लो तुम थोड़ा सा चखो इसको, जीभ पर रखो और थोड़ा सा नमता तुम। हाँ स्वाद में तो मीठा है, ये तो मालूम ही है, तुम लोग ने बता दिया। अब इसको जीभ पर थोड़ी देर रखो। हाँ ये दोनों जने तुम भी इधर देखो सामने। हाँ तुम भी रखो और रखो। कैसा लग रहा है, गर्म लग रहा है कि ठंडा लग रहा है?
ठंडा। ठंडा।
ठंडा लग रहा है। यानी ग्लूकोज को जब हम अपने त्वचा पर या जीभ पर रखते हैं तो उसमें भी क्या होती है, ऊष्मा शोषी अभिक्रिया होती है। ये ऊष्मा शोषित कर लेता है और शोषित करने से जो त्वचा का तापमान है वो कम हो जाता है, जिस कारण हमें वहाँ पर कैसा लगने लगता है, ठंडा लगने लगता है। तो ये परिवर्तन हमने किया और हमने देखा कि इसमें भी ऊर्जा की, इस परिवर्तन में भी क्या हुई, ऊर्जा की आवश्यकता होती है और ये ऊर्जा, ये परिवर्तन ऊर्जा ऊष्मा के रूप में लेता है। ठीक है, चूने के परिवर्तन में ऊर्जा ऊष्मा के रूप में निर्मुक्त करता था और इसमें नौसादर में इसमें क्या करता था, ठंडा हो जाता था परखनली, यानी ऊष्मा जो है शोषित करता था ऊर्जा के रूप में। यानी कोई भी परिवर्तन हम करते हैं तो हमें ऊर्जा का परिवर्तन उसमें जरूर होगा। अभी हमारे पास एक शीशी है, इसमें देखो हमारे पास स्पिरिट है। स्पिरिट को हम रसायन की भाषा में कहते हैं एथिल अल्कोहल। ये हमने देखो एक परखनली में ले लिया है। ये एथिल अल्कोहल है जिसको सामान्य भाषा में स्पिरिट कहते हैं। यह है एथिल अल्कोहल जो प्रयोगशालाओं में स्पिरिट इस्तेमाल की जाती है, प्रयोग में लाई जाती है, वो इसी रंग की होती है क्योंकि इसको विकृत कर दिया जाता है, डिनेचर्ड कर दिया जाता है। ये हमारे पास स्पिरिट है और इसका रासायनिक नाम है एथिल अल्कोहल। अब इसको हम देखो तुम्हारे, जरा अखिलेश अपना हाथ लाना और देखो तुम्हारे हाथ पे इसको हम थोड़ा सा डाल के देख रहे हैं, ऐसे करे रहो, ये हाँ ये ये नम्रता तुम अपना हाथ लाना और देखो हाथ पे इसको थोड़ा सा डाल के देख रहे हैं, ये ये हमने डाल दिया हाथ में। देखो कैसा लग रहा है हाथ में, ठंडा ठंडा लग रहा है ना।
ठंडा।
और थोड़ी देर में ये गायब हो जाएगी, उड़ जाएगी, क्योंकि ये त्वचा की इस वाष्पशील है ये द्रव, और ये त्वचा से उष्मा ले रहा है, इसलिए हमारे शरीर का उस हिस्से में जहाँ पर ये अल्कोहल पड़ा हुआ है वहाँ का तापमान गिर रहा है, और इसीलिए हमको वहाँ कैसा लग रहा है?
ठंडा।
ठंडा लग रहा है। कि जब अल्कोहल या स्पिरिट को हम त्वचा के संपर्क में लाते हैं तो ये त्वचा की उष्मा को शोषित कर लेता है। इस तरीके से हमने देखा कि कोई भी परिवर्तन जो हम करते हैं उसके लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। अब हम कुछ और ऐसे उदाहरण लेते हैं जिन परिवर्तनों के लिए ऊर्जा के विभिन्न रूपों की आवश्यकता होती है। जैसे अगर हमने स्विच ऑन किया, पंखा चल गया, तब इसमें ऊर्जा किस रूप में मिली पंखे को चलाने के लिए? ये जो परिवर्तन हुआ इसमें हमें विद्युत ऊर्जा मिली जिससे कि पंखा चल गया। स्विच ऑन किया और जो विद्युत का प्रेस है, जिसको हम प्रेस, कपड़ों को प्रेस करने में काम आते हैं, वो गर्म हो गया। इसमें विद्युत ऊर्जा ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तित हो गई, इसलिए ही प्रेस गर्म हो गया। ऐसे ही हम दैनिक जीवन में देखते हैं, साइकिल चला रहे हैं, पैडल चला रहे हैं, तो उसमें हम बल प्रयोग कर रहे हैं, ऊर्जा की आवश्यकता होती है तभी वो साइकिल चलेगी। यानी साइकिल चलाने का जो ये परिवर्तन है, खड़ी हुई साइकिल को चलाने के लिए जो परिवर्तन हम कर रहे हैं, इसमें भी ऊर्जा की आवश्यकता होती है। कोई मशीन किसी उद्योग में चला रहे हैं, उस मशीन को चलाने के लिए भी या तो हमें भाप चाहिए या हमें विद्युत ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जब भी हम कोई परिवर्तन करते हैं, परिवर्तन के लिए हमेशा ऊर्जा की आवश्यकता होती है। और एक बात बच्चों यहाँ पर तुमको और बता दें कि ऊर्जा संरक्षण के नियमानुसार ऊर्जा कभी नष्ट नहीं होती, केवल ये रूप बदलती है। अगर किसी समय एक प्रकार की ऊर्जा नष्ट हो रही है तो वो उसी मात्रा में दूसरे प्रकार में उत्पन्न हो जाती है।